दोस्तों आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि राइट कॉम्बिनेशन कैसे यूज़ करेंगे जब भी आप ट्रेडिंग करने जाते हैं तो राइट कॉम्बिनेशन आपके इंडिकेटर का क्या होना चाहिए, कौन-कौन से इंडिकेटर आपके ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे होने चाहिए, उसका कॉम्बिनेशन का सही डायरेक्शन क्या है। बहुत सारे ट्रेडर मैंने ऐसे देखे हैं जो ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर ही पाँच पाँच लगा कर बैठे हैं, तो उसको कोई फ़ायदा नहीं है। एक trend following indicator more than enough होता है, बाकी आप पाँच लगाओ, दस लगाओ, बीस लगाओ, वो कन्फ्यूज़न ही पैदा करते हैं, कोई क्लैरिटी तो देते नहीं है। तो क्या आपके लिए राइट चॉइस होनी चाहिए, किस तरीके से आप इंडिकेटर का कॉम्बिनेशन अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में बनाने वाले। सिंपल सा करूंगा वीडियो को, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। आप सभी जानते हैं मेरा नाम है anmol mittal. चलिए शुरुआत कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने लिखा है इंडिकेटर कॉम्बिनेशन, किस तरीके से आप कॉम्बिनेशन बनाएंगे। तो सबसे पहली चीज़ आप कॉमन सेंस का यूज़ कर सकते हैं कि कौन सा इंडिकेटर आपको ट्रेंड बताएगा। देखिए सबसे पहले आपको ट्रेंड देखना है, मार्केट का ट्रेंड क्या चल रहा है। तो बहुत सारे ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर मार्केट में अवेलेबल है, आप उनको यूज़ कर सकते हैं। कुछ फेमस इंडिकेटर्स जो मैं आपके साथ बता रहा हूँ, मैं पूरा एक बनाकर दिखाऊंगा सिस्टम आपको वीडियो के एंड में। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको मजा आएगा। देखिए पहला इंडिकेटर है जो बहुत फेमस है, बहुत पुराना है, जिसको हम कहते हैं मूविंग एवरेजेस। मूविंग एवरेजेस के भी बहुत सारे टाइप्स मार्केट के अंदर आ गए हैं, लेकिन सिंपल moving average, ईएमए वगैरह जो एक्सपोनेंशियल moving average है, ये आपके लिए बहुत अच्छा काम करती है, आप यूज कर सकते हैं। तो बढ़िया trend following indicator moving average, ठीक है। और दूसरा कौन सा आता है, सुपर ट्रेंड। सुपर ट्रेंड तो ये आपके लिए एक सेकंड इंडिकेटर भी आता है जो ट्रेंड फॉलोइंग के लिए बहुत बढ़िया है, आप इसको यूज कर सकते हैं। तीसरा एक ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर आता है जिसको हम कहते हैं पैराबोलिक सार। एक और फेमस दोस्तों इंडिकेटर आता है जिसका नाम है इचिमोकू। इचिमोकू एक पूरी तरीके से एक सिस्टम है, लेकिन ये अच्छा ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर भी है। तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है इचिमोकू। इचिमोकू के ऊपर हमने एक पूरी सीरीज बनाई थी। जो लोग नहीं जानते इचिमोकू होता क्या है, जापान के अंदर बड़ा फेमस है। आपको मैं आई बटन पे पूरी प्लेलिस्ट दे रहा हूँ इचिमोकू की। थोड़ा समय लगेगा क्योंकि ये एक अपने आप में पूरा सिस्टम है इसको देखने में, लेकिन एक अच्छा ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर है। तो कुछ ऐसे इंडिकेटर है जो मैं रेगुलर बेसिस पे देख लेता हूँ, बीच-बीच में यूज़ कर लेता हूँ, जिस जो है moving averages, super trend, parabolic SAR और इचिमोकू। ये बढ़िया ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर है। अब दोस्तों एक परेशानी पता है क्या आती है, आपने ट्रेंड मार्केट का पहचान लिया, आपने ये तो देख लिया कि भाई निफ्टी ऊपर जा सकता है, नीचे जा सकता है, एसबीआई ऊपर जा सकता है, नीचे जा सकता है, इतना तो अगर हमें समझ में आ गया तो तो बहुत अच्छी बात है। अब इसके साथ एक प्रॉब्लम और आती है, कई बार मार्केट के अंदर जब हम ट्रेड लेते हैं ना, तो हमारी एक्सपेक्टेशन क्या है, हमारी एक्सपेक्टेशन है कि भैया फटाक से मार्केट ऊपर जाना चाहिए, फटाक से मार्केट नीचे गिरना चाहिए, हमारे ट्रेड के फेवर में जाना चाहिए। अगर नीचे का ट्रेड लिया तो फटाक से नीचे जाए, ऊपर का ट्रेड लिया तो फटाक से ऊपर जाए।
अगर ये एक्सपेक्टेशन आप मार्केट के अंदर रखते हो ना, तो इसके लिए आपको एक चीज यूज करनी पड़ेगी जिसको हम कहते हैं strength indicator. जो स्ट्रेंथ बताते हो कि मार्केट की स्ट्रेंथ क्या है। कौन से इंडिकेटर है आप चलिए बताइए, कौन से इंडिकेटर है? अगर आपको समझ में आ गया तो कमेंट में लिखिए। एक बढ़िया स्ट्रेंथ फॉलोइंग इंडिकेटर जो स्ट्रेंथ को आपको बताते हो, एक फेमस इंडिकेटर है जिसका नाम है आरएसआई। और आरएसआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Relative strength index. आपने ट्रेंड को यहां से पहचान लिया, ट्रेंड क्या चल रहा है मार्केट का, स्ट्रेंथ को आपने यहां से पहचान लिया, आपका काम बन जाता है। और स्ट्रेंथ फॉलोइंग इंडिकेटर कौन से जो आपको स्ट्रेंथ बता देते हैं मार्केट की? एक इंडिकेटर और है जिसका नाम है CCI indicator, commodity channel index कहते हैं। ये इंडिकेटर भी आपको मार्केट में स्ट्रेंथ बताएगा कि मार्केट अगर ऊपर जा रहा है, देखिए यहां से आपने देख लिया ट्रेंड ऊपर है, यहां से आपको देखना है तेजी से ऊपर जा रहा है या तेजी से नीचे गिर रहा है, ये इंडिकेटर आपको बता देंगे। आरएसआई हो गया, सीसीआई हो गया। एक इंडिकेटर और बता रहा हूं जो आपको कंफर्मेशन दे सकता है स्ट्रेंथ क्या चलता है, एडीएक्स। ठीक है, एडीएक्स इंडिकेटर भी आपको स्ट्रेंथ बता देता है, यानी मार्केट जो रफ्तार है उसकी रफ्तार आपको डिनोट करता है कि मार्केट की रफ्तार अभी तेज है या धीमी है। अगर एडीएक्स की लाइन ऊपर है काफ़ी, 25 से 30 से ऊपर अगर एडीएक्स चल रहा है, तो मार्केट अगर जिस भी ट्रेंड में चल रहा हो वो तेजी से मूव कर रहा होगा। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि आप जब ट्रेड ले तो आपका ट्रेड आपके फेवर में जल्दी जाए और आपको प्रॉफिट जल्दी दे, तो इसके लिए आप ये इंडिकेटर में से एक चूज कर सकते हैं। चलिए दो इंडिकेटर हमने चूज कर लिए, एक ट्रेंड फॉलोइंग हो गया, दूसरा हमारा स्ट्रेंथ हो गया। तीसरी चीज के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं? तीसरे के लिए दोस्तों हम यूज कर सकते हैं वॉल्यूम से एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं मार्केट के अंदर, तो आप वॉल्यूम्स को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप वॉल्यूम को देख लीजिए कंफर्मेशन के लिए कि वॉल्यूम क्या चल रहे हैं। अगर आपको वॉल्यूम देखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो एक इंडिकेटर है जिसको कहते हैं मनी फ्लो इंडिकेटर। आप मनी फ्लो इंडिकेटर लगा लीजिए और उसके अंदर एक Moving Average लगा लीजिए, आपको काफ़ी हद तक इन्फो, इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि वॉल्यूम्स क्या चल रहे हैं। तो ये वॉल्यूम कंफर्मेशन आप साथ में ले सकते हैं। चौथी एक चीज़ और आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं चौथी चीज़ ऐड करना चाहता नहीं क्योंकि ये चार इंडिकेटर एक सिस्टम में यूज़ करना अपने आप में बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है। मेरे हिसाब से इनमें से एक चूज़ करिए, इसमें से एक चूज़ कर लीजिए, इस तरीके के इंडिकेटर से एक चूज़ कर लिए और एक इसको चूज़ करके आप ट्रेड के लिए एक बढ़िया सेटअप बन जाता है। लेकिन फिर भी अगर आपको एक और इंडिकेटर ऐसा चाहिए जो थोड़ी सी आपको टारगेट एंड नीचे के टारगेट ऊपर के टारगेट के लिए आपको थोड़ा सा हेल्प करे, तो आप एक लाइन और खींच लीजिए और यहाँ पर ऐड कर सकते हैं एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, जिसके लिए हम पिवॉट पॉइंट यूज करते हैं, पिवॉट पॉइंट्स यूज कर सकते हैं। या सीपीआर इंडिकेटर होता है वो सीपीआर भी यूज कर सकते हैं, जिसमें थोड़ा सा आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मिलता है। और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लिए एक इंडिकेटर और अवेलेबल है, जो हमने इचिमोकू की बात करी थी ना, इसमें जो उसके क्लाउड्स वगैरह बनते हैं, तो इसमें भी इसको ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसको ऐड करके कोई एग्जाम्पल नहीं दिखाने वाला, क्योंकि ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। लेकिन काफ़ी लोग कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें पसंद करते हैं, तो उनके लिए मैंने बता दिया है। तो हम क्या करते हैं, इनमें से एक एक इंडिकेटर चूज करके अपना एक सिस्टम क्रिएट करते हैं। तो मैं ट्रेंड फॉलोइंग के लिए मैं एक, अ, चीज़ यूज़ करने वाला हूँ जिसको कहते हैं Moving Average. तो मैं यहाँ से एक Moving Average उठा रहा हूँ, यहाँ से मैं आरएसआई उठा लेता हूँ और यहाँ से मैं वॉल्यूम उठा लेता हूँ। ये तीन इंडिकेटर लगाऊंगा और उसके बाद देखिए कि किस तरीके से आपको सिग्नल्स मार्केट के अंदर मिलते हैं, कैसे आप ट्रेड को पिक कर सकते हैं, कहाँ स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, टारगेट फिर किस हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, उसके बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं। ये कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, कॉम्बिनेशंस बनाना सिखा रहा हूँ, वो देखिएगा ताकि आपको समझ में आए चीज़ें कैसे काम करती है। तो यहाँ पर देखिए मैं गया ये इंडिकेटर वाले सेक्शन में, ये जो मैं प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहा हूँ ये FYERS का प्लेटफॉर्म है और इसमें फ्री में अकाउंट खोलने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया है। बिना एक रुपया भी दिए आप अकाउंट खुलवा सकते हैं, FYERS में ट्रेड कर सकते हैं और ये पूरा platform free of cost use कर सकते हैं। चलिए अब मैंने यहाँ पर चूज करा सबसे पहले मूविंग एवरेजेस। ये देखिए Moving Average आ गया, ठीक है, यहाँ Moving Average आ गया। जैसे मैंने क्लिक करा यह मूविंग Moving Average आपको नाइन पीरियड की यहाँ लगते हुए आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। तो मैंने नाइन पीरियड की ही Moving Average लगा करके छोड़ दिया है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड मैंने इसमें नहीं करा है, ताकि मुझे एक डायरेक्शन मिले कि मार्केट का डायरेक्शन क्या चल रहा है, ठीक है। चलिए डायरेक्शन मुझे मिल गया। इसमें थोड़ी सी कस्टमाइजेशन क्या कर रहे हैं कि थोड़ा सा कलर ब्लैक कर देते हैं, थोड़ा सा डार्क कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से डिस्प्ले हो। बस इतना ही करना था। उसके बाद हम ले रहे हैं आरएसआई, ठीक है। अब जो भी इंडिकेटर आप यूज करते हैं उसकी थोड़ी बहुत बेसिक नॉलेज तो आपको होनी चाहिए। तो आरएसआई के लिए हमने कई बार सिक्सटी फोर्टी यूज करा है। सिक्सटी से ऊपर अगर आरएसआई चल रहा है तो स्ट्रेंथ अच्छी दिखाता है, फोर्टी से नीचे चल रहा है तो काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ डाउन साइड दिखाता है। तो हम इसके लेवल्स को सिक्सटी फोर्टी पे कर लेंगे। तो हम यहाँ सेटिंग्स में जाएंगे तो हमारी अपर लिमिट होगी है sixty, लोअर लिमिट fifty, forty sorry, और ये मिडल वाली लाइन हटा लेते हैं, इसकी हमें खास रिक्वायरमेंट है नहीं। और ये लाइन लगा लेते हैं यहाँ पर और इनको थोड़ा ग्रीन और इसको, इसको रेड करेंगे, राइट। और ये जो हमारी लाइन है इसको भी हम ब्लैक करेंगे, थोड़ा सा बड़ा करेंगे। ये हमारे एक अनदर इंडिकेटर लग गया आरएसआई। तो हमारी दो चीज़ यहाँ पर लग गई है। अब एक इंडिकेटर जिसके बारे में मैंने बात करी थी वॉल्यूम्स, वॉल्यूम्स एक बार लगा लेते हैं एक्स्ट्रा कंफर्मेशन के लिए, क्योंकि वॉल्यूम्स भी अहम रोल अदा करते हैं मार्केट के अंदर। तो वॉल्यूम ठीक है, अब यहाँ पर मैंने वॉल्यूम तो लगा लिया है, लेकिन आपको पता है कि जब मैं बैंक निफ्टी इंडेक्स का चार्ट देख रहा हूँ तो ये सिर्फ एक चार्ट है, इस पर कोई लाइव ट्रेड नहीं हो रहा है। लाइव ट्रेड किस पे हो रहा है? डेरिवेटिव्स पे, ऑप्शंस पे, फ्यूचर्स में हो रहा है। तो इसके अंदर वॉल्यूम्स हमें दिखाई नहीं देंगे क्योंकि इसमें वॉल्यूम्स है ही नहीं, ये सिर्फ एक चार्ट डिस्प्ले हो रहा है, ये रियल ट्रेड नहीं हो रहा, तो वॉल्यूम्स कैसे आएंगे? चलिए वॉल्यूम्स के लिए अब ये एक एग्जाम्पल ले लेंगे। फिलहाल बैंक निफ्टी का हम एक बार देखते हैं कि किस तरीके से हमें इंडिकेशंस दे रहा है। तो देखिए सबसे पहले आपको देखना है मार्केट के अंदर मार्केट का ट्रेंड क्या है। जैसे कि देखिए मुझे एक सिग्नल यहाँ पर मिलता है बैंक निफ्टी का। बैंक निफ्टी ने Moving Average को क्रॉस करके ऊपर गया। जब ये ऊपर गया तो ये देखिए ग्रीन कैंडल फॉर्म्ड हुई। जब ये ग्रीन कैंडल फॉर्म्ड हुई, अब आपको देखना है क्या मार्केट में स्ट्रेंथ है, क्या मार्केट तेजी से ऊपर जाने के लिए तैयार है, तो वो बताएगा आरएसआई। अगर आरएसआई सिक्सटी, सिक्सटी से ऊपर चल रहा है तो आप कह सकते हैं कि मार्केट में स्ट्रेंथ है और मार्केट तेजी से ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आरएसआई भी 60 से ऊपर आ गया। जब दोनों चीजें यहाँ पर मैच होगी तो आपके लिए क्या बन गया, एक परफेक्ट ट्रेड बन गया। यहाँ पर एक ट्रेड में एंट्री ले सकते हैं आप, ये होगी आपके लिए एंट्री। स्टॉप लॉस क्या बनेगा? स्टॉप लॉस दोस्तों ये आपका बनेगा, ये हो गया आपके लिए स्टॉप लॉस। टारगेट क्या बनेगा? टारगेट जितना आपने रिस्क लिया है मिनिमम उसके दो गुना तीन गुना हो तो बहुत बेटर है। और अगर आपका वो टारगेट आ गया है, मान लेते हैं यहाँ पर आपका टारगेट आ गया था, तो ये जो आपकी Moving Average है ना, आप इसमें अपना स्टॉप लॉस ट्रेल भी कर सकते हो ताकि आपको मैक्सिमाइज प्रॉफिट मिल जाए। तो आपकी मर्जी है कि वन इस टू टू अगर आ गया है तो अब अपना प्रॉफिट, अ, ट्रेल करिए ताकि आपको मैक्सिमाइज प्रॉफिट मिले। कई बार आपको one is to three four five भी मिले। तो इस तरीके से आपको एक ट्रेड में एंट्री मिली। ठीक इसी तरीके से देखिए ये नीचे आ गया था, लेकिन आरएसआई की लाइन रेड के नीचे नहीं आई थी, तो यह कंफर्मेशन हमारे लिए सही नहीं बैठी। फिर देखिए वापस ये ऊपर चला गया Moving Average के, और यहाँ पर देखिए आरएसआई भी ऊपर चला गया और मार्केट काफी अच्छा ऊपर गया, राइट। अब यहाँ पर देखिए ये नीचे आ गया, ये देखिए किस तरीके से नीचे आया, लेकिन आरएसआई की लाइन अभी रेड लाइन के नीचे नहीं आई, तो वेट करिए कि रेड लाइन के नीचे आ जाए। वापस एक करेक्शन करी, वापस नीचे आया, तो यहाँ आपको सिग्नल मिल गया था कि वापस गिर सकता है। यहाँ पर आरएसआई ने भी कंफर्मेशन दी थी। अब यहाँ पर एक शॉर्ट का ट्रेड बनता है। ठीक इसी तरीके से, ठीक इसी तरीके से ये वाला ट्रेड देखिए, आरएसआई ने कंफर्म, कंफर्मेशन दी, Moving Average ने बताया कि स्ट्रेंथ ऊपर जा रही है, यानी ट्रेंड ऊपर की तरफ चेंज हो गया है। आरएसआई कह रहा है जी स्ट्रेंथ भी आ रही है ऊपर की तरफ। अगर आरएसआई 60 से ऊपर आ गया है तो समझ जाइए कि अब स्ट्रेंथ आएगी। अब ये जो बढ़ेगा ना तेजी से बढ़ेगा। देखिए इससे पहले जो बढ़ा था ना स्लो बढ़ा था, ये देखिए कितना स्लो बढ़ा था, और तेजी से कहाँ बढ़ा है, यहाँ पर बढ़ा है, तो यहाँ पर आपका one is to two easily आ जाता। ठीक इसी तरीके से देखिए यहाँ पर इसने एक शॉर्ट का सिग्नल दिया कि भाई मार्केट वीक हो रहा है, लेकिन आरएसआई अब भी रेड लाइन के नीचे नहीं आया है। तो अगर ये रेड लाइन के नीचे कब आएगा? जब ये इस लेवल को तोड़ देगा। तो अब तक मार्केट जितनी रफ्तार से गिरी थी उससे तेज रफ्तार से गिर सकती है। कब गिर सकती है? जब आर एस I sixty से नीचे आ जाएगा, इस लेवल को तोड़ के मार्केट ट्रेड करने लगेगी, फिर तेजी से गिरने की एक प्रोबेबिलिटी बनेगी, वहां पर एक शॉर्ट का ट्रेड डालकर ऊपर का एसएल डालकर आप ट्रेड को प्ले कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप ट्रेंड को फॉलो करके मार्केट के अंदर काम कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने ले लिया H D F C bank. अब यहाँ पर हमें वॉल्यूम्स भी आ गए हैं। जब ये वॉल्यूम्स हमारे पास आ गए हैं तो इससे हमें बेनिफिट क्या होगा, हम मार्केट के अंदर देख सकते हैं कि अब क्या हो रहा है। चलिए अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक लाइन नीचे आ गई थी, ये देखिए लाइन के नीचे ट्रेड करने लग गया था, ये Moving Average के नीचे H D F C bank trade करने लग गया था, लेकिन आर एस आई कह रहा था कि भाई अभी रेड लाइन के नीचे नहीं आया है। तो अगर रेड लाइन के नीचे नहीं आया है तो ये गिर तो रहा है लेकिन तेजी से नीचे नहीं गिरेगा। तेजी से नीचे कब गिरेगा? अब यहाँ पर देखिए इसने इस लेवल को ब्रेक करा, आरएसआई ने भी अपना रेड लाइन को ब्रेक करा। अब जितनी तेज गिरावट यहाँ हुई थी इससे काफी तेज गिरावट इधर हुई। यहाँ पर आपको इजीली वन इस टू टू के आसपास मिल जाता, और अगर नहीं भी मिलता, वापस मार्केट अगर रिवर्स कर रहा है अपनी लाइन पर, तो one is to one, one is to one point five जो भी मिल रहा था उसको लेके आप ट्रेल करके आप एग्जिट कर सकते थे, क्योंकि Moving Average के ऊपर वापस मार्केट जा रही थी, तो अपना जो भी प्रॉफिट था लेकर के एग्जिट कर सकते थे। तो इस तरीके से बन गया ना एक बढ़िया सेटअप। और देख लेते कुछ एग्जाम्पल्स। यहाँ पर देखिए ये वाला एग्जाम्पल देखिए, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। यहाँ देखिए Moving Average के ऊपर चलेगी कैंडल्स, आरएसआई नहीं गया। अब आरएसआई ने कहा जी यहाँ पर गया है ऊपर, यहाँ पर देखिए इधर कहीं गया है ऊपर। जब यहाँ पर आपको कंफर्मेशन मिली तो यहाँ से तो कुछ भी नहीं बढ़ा था, यहाँ से देखिए कितना तेजी से बढ़ा। चार या पांच दिन के अंदर आपका one is to two three जो भी था वो मिल जाता और आप एग्जिट करते। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लेकर भी अगर एग्जिट करते तो भी प्रॉफिट में ही निकलते। तो इस तरीके से आपको वेरियस सिग्नल्स मिलते हैं और बढ़िया सेटअप बनता है जब आप एक ट्रेंड फॉलोइंग, एक स्ट्रेंथ फॉलोइंग, साथ में वॉल्यूम्स का कंफर्मेशन लेते हैं। बात कर लेते हैं वॉल्यूम्स की। अभी तक हमने वॉल्यूम्स की बात नहीं करी। जब भी आप मार्केट में देख रहे हैं तो वॉल्यूम्स में नजर डालिए, इन दो बिल्डिंग्स में नजर डालिए। ये जो ये वाली बिल्डिंग है पिछली कई बिल्डिंग से ज्यादा बड़ी बनी है, यहाँ पर बाइंग प्रेशर साफ दिखाई दे रहा है। ठीक उसके बाद एक और बड़ी बिल्डिंग बनी है जो कह रही है कि काफी अच्छी बाइंग हुई है। इन दो कैंडल्स के बाद ही बहुत तेजी से प्राइस ऊपर उछला है। यहाँ पर देखिए कुछ रेड कैंडल्स यहाँ पर बड़ी बड़ी बन रही है। जब इस तरीके की वॉल्यूम्स बड़ी बड़ी रेड वाली बनने लग जाए, जहां मार्केट गिरता हुआ दिखाई दे रहा हो, तो आप समझ जाइए आने वाले कुछ टाइम में मार्केट गिर सकता है और मार्केट गिर भी गया। यहाँ पर देखिए गिर भी गया। देखिए red candles, red buildings volumes की बड़ी बनने लगी, यानी वॉल्यूम्स बहुत ज्यादा आए जिसमें मार्केट गिर रहा था, प्राइस नीचे आ रहा था, वॉल्यूम्स बढ़ रहे थे, नेगेटिव सिनेरियो होता है। वॉल्यूम्स तेजी से बढ़ रहे हैं, प्राइस भी ऊपर जा रहा है, पॉजिटिव सिनेरियो होता है। तो इस तरीके से मार्केट के अंदर आप वेरियस तरीके से कंफर्मेशन लेकर के आप मार्केट में ट्रेड कर सकते हैं। एक और बेहतरीन ट्रेड आपको यहाँ मिला।
जहां पर बैंक निफ्टी moving average को तोड़ के ऊपर चला गया। जब ये ऊपर चला गया, आप देखिए आरएसआई क्या कह रहा है, आरएसआई कह रहा है जी मैं भी ग्रीन लाइन के ऊपर चला गया हूं, यानी मार्केट ऊपर भी जा रहा है, स्ट्रेंथ के साथ ऊपर जा रहा है, दोनों कंफर्मेशन मिली, स्टॉक फटाफट ऊपर, बढ़िया तेजी आपको एचडीएफसी बैंक के अंदर देखने को मिली। तो इस तरीके से आप इंडिकेटर का कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो आपको ज़रूर फायदा मिलेगा और यहाँ पर आप वेरियस तरीके से काम कर सकते हैं। आपको डिसिप्लिन बनाना पड़ेगा, अपना सिस्टम बनाना पड़ेगा, उस पर फेथ करना पड़ेगा और उसको बैक टेस्ट करिए। जब उसको बैक टेस्ट आप करते हैं ना, एक साल का, दो साल का, तीन साल का, तो आपको पता लगता है सिस्टम पैसा बना रहा है या नहीं बना रहा, कितना इसमें मैक्सिमम नुकसान हो जाता है, ड्रॉ डाउन हो जाता है, मैक्सिमाइज प्रॉफिट कितना आता है। तो जब ये सारी चीज़ का डाटा आपके पास होता है, आपका माइंड प्रिपेयर होता है ये सिस्टम मेरे लिए काम करेगा, तो एक दो ट्रेड गलत होने के बाद भी आप उसके अंदर टिके रहते हो और फाइनली वो आपको पैसा देता है। कोई भी चीज़ लाइव पैसा लगाने से पहले पेपर ट्रेड करके ट्राई करें ताकि नुकसान ना हो। जब कॉन्फिडेंस आ जाए, थोड़ा पैसा लगाकर मार्केट में एंटर करें एक्सपेरिमेंट के लिए कि ये बन रहा है या नहीं बन रहा, काम कर रहा है नहीं कर रहा, और पैसा अगर बनने लगे, कॉन्फिडेंस आने लगे, तो धीरे धीरे अपना पैसा बढ़ाते जाए और मार्केट की जर्नी को एंजॉय करते जाए। तो यही था दोस्तों आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।